हेलो एवरीवन, आइए आज शुरुआत करते हैं class 10 में DR MANOHAR RE में exercise12B, बारह बी है, वृत्तों से सम्बंधित क्षेत्रफल। उसमें क्वेश्चन नंबर तेरह तक, क्वेश्चन नंबर तेरह तक हम लोग पिछले वीडियो में देख लिया है। क्वेश्चन नंबर चौदह आज देखेंगे। क्वेश्चन नंबर चौदह से त्रिज्या इक्कीस सेंटीमीटर वाले वृत्त का एक चाप, एक वृत्त है जिसकी त्रिज्या इक्कीस सेंटीमीटर, यहाँ हमने बनाया है, त्रिज्या इक्कीस सेंटीमीटर है। एक चाप, चाप ए बी केंद्र पर साठ अंश कोण अंतरित करती है, करता है। ये चाप जो है केंद्र पर साठ अंश का कोण अंतरित करता है या बनाता है। तो तीन चीजें ज्ञात करनी है, चाप की लंबाई ए बी, चाप द्वारा बनाए गए त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ओ ए बी का क्षेत्रफल त्रिज्यखंड का, और संगत जीवा द्वारा बनाए गए वृत्तखंड का क्षेत्रफल। जीवा ए और बी को मिला देंगे ना तो जीवा ए बी हो जाएगा, और इस जीवा और चाप द्वारा जो, आ, खंड बनेगा वृत्तखंड, उसका क्षेत्रफल। तो बारी बारी से निकालते हैं। चाप की लंबाई देखिए क्या क्या दिया है, त्रिज्या दिया है, त्रिज्या आर, त्रिज्या आर बराबर इक्कीस सेंटीमीटर, कोण थीटा बराबर साठ अंश, चाप बराबर क्वेश्चन मार्क। तो कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या होता है, कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या, या चाप बराबर दिस इम्प्लाइज चाप बराबर कोण इंटू त्रिज्या। तो कोण कितना है पाई बाई थ्री, त्रिज्या कितना है इक्कीस सेंटीमीटर, या इसको ऐसे कर दें बाईस बटे सात गुणे तीन गुणे इक्कीस, काट देंगे इसको, कितना हो गया बाईस सेंटीमीटर।
ये हो गया बाईस सेंटीमीटर। ये चीज़ देखिए कंफ्यूजन में मत रहिएगा, ये तो पाई है, इसका मान 180 डिग्री यहाँ पे, लेकिन जब चाप का मान निकालेंगे ना, लेंथ लंबाई जब निकालनी है तो पाई का मान हम बाईस बटे सात रखेंगे। कोण होगा तो 180 अंश, ठीक है, जब कोण होगा तो 180 अंश, चूंकि यहाँ पे लंबाई है तो पाई का मान बाईस बटे सात रखेंगे। सेकेंड है, ये फर्स्ट पार्ट था ना, ये फर्स्ट पार्ट, सेकेंड पार्ट, चाप द्वारा बनाए गए त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ओ ए बी का क्षेत्रफल, यहाँ पे लिखेंगे त्रिज्यखंड ओ ए बी का क्षेत्रफल बराबर theta by three sixty into pi r square, साठ अंश बटे तीन सौ साठ गुणे बाईस बटे सात, आर का मान इक्कीस सेंटीमीटर। फिर यहाँ से काट देंगे तीन छः तीन सौ इक्कीस ग्यारह, तो ग्यारह तैंतीस सात त्रिक इक्कीस, सात त्रिक इक्कीस दो तेईस सेंटीमीटर स्क्वायर क्षेत्रफल है ना, दो सौ इकतीस हो गया। अब हमको निकालना है ये, ये जो शेडेड पार्ट है रेड से, ये ए बी जीवा और ये चाप ए सी बी कर दें, ए सी बी चाप और ए बी जीवा द्वारा जो खंड बन रहा है वृत्तखंड, उसका क्षेत्रफल, तो उसका क्षेत्रफल क्या होगा, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल माइनस त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो फार्मूला लिखेंगे त्रिज्य वृत्तखंड, सॉरी वृत्तखंड ए सी बी का क्षेत्रफल त्रिज्यखंड ओ ए बी का क्षेत्रफल ओ ए बी का क्षेत्रफल माइनस त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल। त्रिज्यखंड ओ ए बी का क्षेत्रफल 231 माइनस त्रिभुज का क्षेत्रफल, देखिए one by two R square sine theta, R square sine theta पहले लिख दें, R square sine theta means दो सौ इकतीस minus one by two R square मतलब इक्कीस गुणे इक्कीस त्रिज्या है ना, आर और साइन सिक्सटी डिग्री, तो मीन्स हो गया दो सौ इकतीस माइनस चार सौ इकतालीस बटा में दो गुणे अंडर रूट तीन बटा में दो, दो सौ इकतीस माइनस चार सौ इकतालीस अंडर रूट थ्री बटे में चार वर्ग सेंटीमीटर। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, त्रिज्या बारह सेंटीमीटर वाले एक वृत्त की कोई जीवा, एक वृत्त है जिसकी त्रिज्या बारह सेंटीमीटर है कि कोई जीवा केंद्र पर 120 अंश का कोण आंतरित करती है। जीवा ए बी केंद्र पर 120 अंश का कोण अंतरित करती है। संगत वृत्तखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। इस जीवा के, इस जीवा और चाप द्वारा, इस जीवा संगत वृत्तखंड का मतलब इस जीवा और चाप द्वारा जो वृत्तखंड बन रहा है उसका क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो क्या करेंगे, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल माइनस त्रिभुज का क्षेत्रफल। पिछले क्वेश्चन में एक पार्ट लगा था ना, तो क्या क्या दिया है पहले वो लिख लें। त्रिज्या आर बराबर बारह सेंटीमीटर, थीट कोण थीटा एक सौ बीस अंश, two pi by three, sorry रहने दीजिए, ये तो संगत वृत्तखंड का क्षेत्रफल, संगत वृत्तखंड का क्षेत्रफल बराबर फॉर्मूला है theta by three sixty pi r square minus minus one by two r square sine theta. ये हो जाएगा एक सौ बीस बटे तीन सौ साठ इंटू पाई बारह का square minus one by two बारह स्क्वायर साइन एक सौ बीस डिग्री। थीटा की जगह क्या रख देंगे, एक सौ बीस डिग्री रख देंगे। अब इसको काट दें, एक सौ चौवालीस बटा तीन, एक सौ चौवालीस बटा तीन पाई माइनस एक, ये तो दो से कट जाएगा, लिख देते हैं एक सौ चौवालीस बटा दो, और साइन एक सौ बीस यानी कि साइन नब्बे plus thirty cos thirty, cos thirty का मान अंडर रूट तीन बटा दो, रूट थ्री बाई टू। तो एक सौ चौवालीस तो कॉमन ले लें हम, अगर तो क्या बचेगा pi by three minus root three by four, चार तीन बारह, एक सौ चौवालीस बटे में बारह कर दें तो इधर हो जाएगा four pi minus three root three ऐसा। तो बारह से पूरा कट जाएगा बारह, तो बारह इधर चार गुणे three point one four minus three into one point seven three, तो बारह चार चौको सोलह, चार एकम चार एक पाँच, चार तीन बारह, माइनस तीन तिरिक नौ, तीन सत्ते इक्कीस, तीन एकम तीन दो पाँच, तो बारह छ बारह दशमलव पाँच छः, फाइव पॉइंट वन नाइन, सात तीन सात, तो ये हो गया सात दशमलव तीन सात। गुणा करेंगे तो आ जाएगा बारह सत्ते चौरासी, और बारह तीन छत्तीस आठ चौवालीस हैं, और बारह सत्ते चौरासी चार अट्ठासी सेंटीमीटर स्क्वायर।
ये हो जाएगा इसका क्षेत्रफल, संगत वृत्तखंड का। क्वेश्चन नंबर 16 बड़ा इंटरेस्टिंग प्रश्न है। 15 मीटर भुजा वाले एक वर्गाकार घास के मैदान के एक कोने पर लगे खूंटे से एक घोड़े को 5 मीटर लंबी रस्सी से बांध दिया गया है। एक वर्गाकार मैदान है जिसकी भुजा 15 मीटर है, 15 मीटर इधर, 15 मीटर इधर। आ, एक घोड़े को 5 मीटर लंबे से, लंबी रस्सी से बांध दिया जाता है। एक घोड़ा है जिसको 5 मीटर लंबी रस्सी से बांध दिया जाता है। पहले यहाँ पर ये 5 मीटर है, ये त्रिज्या जो है ये 5 मीटर है। फिर ये पूरा यहाँ से यहाँ तक ये 10 मीटर है, ये 10 मीटर है। कह रहा है कि वह घोड़ा जो घास चरेगा उसका क्षेत्रफल, देखिए यहाँ घोड़ा अगर बंधा होगा, 5 मीटर लंबी रस्सी है, तो ऐसे ज़्यादा से ज़्यादा जो है ऐसे करके वो घास को चरेगा, है ना। तो ये क्या हो गया, यहाँ पर देखिए वर्ग है तो ये 90 अंश का कोण बनेगा, और ये क्या है, त्रिज्यखंड है, त्रिज्यखंड है, त्रिज्या 5 मीटर और कोण 90 अंश। तो इस त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल अगर निकालें तो हमको पता चल जाएगा कि जब रस्सी की लंबाई 5 मीटर है तो घोड़ा अधिक से अधिक कितने क्षेत्रफल का घास चर सकता है, यानी कि त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालना है जिसमें त्रिज्या 5 मीटर और थीटा 90 अंश। तो वन बाई वन करके करते हैं। पहला है, पहले के लिए आर बराबर 5 मीटर, थीटा बराबर 90 डिग्री। तो घास का क्षेत्रफल, घास, उस घास का क्षेत्र, मैदान का, छोड़िए, घास का क्षेत्रफल जिस जहां घोड़ा चर सकता है, जहां घोड़ा चर सकता है, बराबर क्या हो जाएगा, वही त्रिज्यखंड theta by 360 pi r square means 90 by 360 into pi by two into, अरे पाई ही रहने देते हैं। अच्छा चलिए, 5 का स्क्वायर तो ये चार दो ग्यारह, पच्चीस गुणे ग्यारह, पच्चीस गुणे ग्यारह का मतलब हो गया ग्यारह पच्चीस पचपन और ग्यारह दूना बाईस पाँच सत्ताईस और सात दूना चौदह सेंटीमीटर स्क्वायर। दशमलव में चौदह कम चौदह, तेरह एक सौ पैंतीस, चौदह नौ एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस और नौ चौदह छंग चौरासी, फिर छः चौदह चौका छप्पन, इतना सेंटीमीटर स्क्वायर, उन्नीस दशमलव छः चार। ये पाई का मान one point seven three two, पाई का मान तो दिया नहीं क्या रखना है, तो हमने तो बाईस बटे सात रख दिया। और अगर कि one point seven three two रखेंगे ना तो उन्नीस दशमलव छः दो पाँच आएगा। ठीक है, ये भी आंसर करेक्ट है, वो मान रखेंगे तो वो भी आंसर करेक्ट, ये हो गया। अब सेकेंड पार्ट जो है, सेकेंड पार्ट है चरे जा सकने वाले क्षेत्रफल में वृद्धि क्या होगी यदि घोड़े को पाँच मीटर लंबी रस्सी के स्थान पर दस मीटर लंबी रस्सी से बांध दिया जाए। क्षेत्रफल में वृद्धि कह रहा है। देखिए पहले क्षेत्रफल इतना था, ये जब रस्सी को पाँच मीटर के बजाय दस मीटर कर देंगे तो अब ये पूरा भाग वो घोड़ा चर पाएगा, है ना। तो क्षेत्रफल में वृद्धि क्या होगी, देखिए ये क्षेत्रफल था, अब यहाँ से ये पूरा क्षेत्रफल हो गया। अगर ये इस क्षेत्रफल को हम निकाल दें, घटा दें, तो ये वाला भाग जो बचेगा, ये वाला भाग, वो क्षेत्रफल में वृद्धि हो जाएगी। तो वह क्षेत्रफल में वृद्धि कैसे निकलेगी, देखिए पाँच मीटर त्रिज्या का त्रिज्यखंड हमने निकाल दिया, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। अब दस मीटर त्रिज्या वाला त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल कितना होगा, उसमें से इसके क्षेत्रफल को घटाएंगे तो जा करके जो बढ़ा हुआ क्षेत्रफल है वो पता चलेगा। तो हमको क्या करना है ना, अब r बराबर दस लेकर के थीटा नाइन्टी लेकर के क्षेत्रफल निकालेंगे। R बराबर दस मीटर, सॉरी यहाँ पर आ, मीटर स्क्वायर होगा, और थीटा बराबर नाइन्टी डिग्री, तो क्षेत्रफल क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा, देखिए अब थीटा बाई थ्री सिक्सटी है ना, तो हम डायरेक्ट रख रहे हैं ninety by three sixty into, इस बार हम पाई का मान ना one point seven three three point one four इतना रख रहे हैं, और पाई आर स्क्वायर, आर का मान दस का वर्ग, theta by three sixty pi r square, इतना हो गया। तो ये हो गया सौ, सौ से गुणा करेंगे, अच्छा ये काट दें इसको, तो तीन सौ चौदह बटे में चार, क्योंकि ये सौ होगा ना, सौ से गुणा करेंगे तो दशमलव खत्म, बटे में चार, भाग दे दें, चार सत्ते अट्ठाईस और तीन चौंतीस, चार बटे बत्तीस, चार पंजे बीस, इतना मीटर स्क्वायर हो जाएगा। क्षेत्रफल में वृद्धि, क्षेत्रफल में वृद्धि बराबर इसमें से इसको घटा दें, अठहत्तर दशमलव पाँच माइनस उन्नीस दशमलव छः चार। तो देखिए थोड़ा सा अंतर आएगा क्योंकि यहाँ पे उसमें जो है उन्नीस दशमलव छः दो पाँच दिया है और हम बाईस बटा सात रखे हैं तो उन्नीस दशमलव छः चार आया है, तो थोड़ा सा दशमलव के बाद वाले में अंतर आएगा। ये फाइव जीरो कर दें इसको, तो दस में से चार गया छः, चार चौदह, चौदह में से छः गया आठ, सात, सत्रह में से नौ गया आठ, और यहाँ हो गया छः में से एक गया पाँच, अट्ठावन दशमलव चार छः इसमें आया है, अट्ठावन दशमलव आठ छः, इसमें अट्ठावन दशमलव आठ सात पाँच दिया है। बोले ना कि यहाँ पे छः दो पाँच जो है उसके वजह से यहाँ पे आंसर आ गया है अट्ठावन दशमलव आठ सात पाँच, ठीक है ना, उससे कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत क्यों हो गया, अंतर क्यों आ गया, बस यहाँ पे बाई, पाई का मान हमने जो है बाईस बटा सात रख दिया, जबकि रखना था थ्री पॉइंट वन फोर, ठीक है, वो रखते तो ये उतना आता, तो फिर यहाँ पे आंसर के हिसाब से आ जाता मान। बाय the way ये आंसर हो गया।